नमस्कार दोस्तूं, RPSC 2nd Grade पेपर फेष्ट के लिए हम देख रहे थे राजस्तान की कलास सेंस करती, कलास सेंस करती की पहली कलास में हम देख रहे थे राजस्तान की लोग देवियां, मित्रू आज राजस्तान की लोग देवियू का ये भाग सेकिंड है, जिसके अंदर जो नोट्स चाहिए यानि सेकंड ग्रेट जी के पेपर फेस्ट है आपका इसके आपको नोट्स चाहिए पीडियप ये चाहिए तो कुछामन ओनलाइन क्लाशिज एप डाउनलोड कर लें लिنक डिस्क्रिप्शन में दिया हूए पले स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हैं और जाइए स्टोर में वहाँ से आप हैं जो सभी नोट से इनकी पीडियप प्राप कर सकते हैं दोस्तूं। तो आज हमारे लोग देवियों के अंदर पहली देवि आती है चामुंडा माता दोस्तूं। चामुंडा माता का जो मुख्य मंदिर है वो कहाँ पर है महरांगट दुरग के अंदर इंपोर्टेंट क्यों सन है आया वा क्यों सन है मित्रूं चामुंडा माता का मुख्य मंदिर महरांगट दुरग महरांगट दुरग कहाँ पर है जोदपूर के अंदर चामुंडा माता गुर्जर परतियार राजवन्स की कुल देवी है गुर्जर परतियार जो हमने इतियास भी से पढ़ा था गुर्जर परतियार राजवन्स वहां पर हमने पढ़ा था उनकी क्या है कुल देवी है दोस्तु और मारवाड के जो राठोड है उनकी क्या है आरादे देवी मारवाड के राठोडू की आरादे देवी है चामुंडा माता important question यहां से बन सकता है 30 सितंबर 2008 को 30 सितंबर 2008 को परतम नवरात्रा के दिन मची भगदर से कहीं लोग मारे गए थे महरानगड दुरग में जो मंदिर है वहां पर जिसे कहा जाता है महरानगड दुखानति का क्या कहा जाता है महरानगड दुखानति का उसको कहा जाता है इस गटना पर सरकार ने जसराज चोपड़ा आयोग का गठन किया था यानि जो ये गटना हुई थी उसकी जांच के लिए सरकार ने कौन सा आयोग बनाया था जसराज चोपड़ा आयोग बनाया था ये important question आपके लिए बन सकता है next लोग देवी की ओर चलते हैं तो आती है हमारे अंबीका माता दोस्तूं अंबीका माता का जो मुक्य मंदिर है वो कहाँ पर है जगत उदेपूर के अंदर जगह है जगत जगत के अंदर है अंबीका माता का मुक्य मंदिर बहुत important है और यहां से जो क्यूसन बनेगा वो इस परकार बनेगा जगत उदेपुर में इस्तित अंबीका माता मंदिर का निर्मान किसने करवाया था तो निर्मान करवाया था आलू रावलने दोस्तु किसने करवाया था आलू रावलने मित्रु इस मंदिर को मेवाड का खजुराओ कहते हैं मेवाड का खजुराओ किस मंदिर को कहते हैं अंबीका माता मंदिर जगतवाला उसको कहा जाता है दोस्तु खजुराओ मद्दे परदेश में इस्तित है या नोवी से ग्यारवी सताबदी के मद्दे चंदेल राजवन्स के दिन मंदीर स्तापत एकला का निर्मान हुआ यह मंदीर नागर सेली में बने विये मित्रू तो मेवाड का खजुराओ जबकि खजुराओ तो मद्दे परदेश में मेवाड का खजुराओ कहा जाता है जगत के अम्भीका माता मंदिर को दोस्तु आगे चलिए अब आपने यहाँ पर तो यह देख लिया मेवाड का खजुराओ जबकि खजुराओं है मद्दे पर्देश में लेकिन बात आती है मित्रों कि राजस्तान का खजुराओं किसको कहा जाता है किराडू को कहा जाता है राजस्तान का खजुराओ किराडू को कहा जाता है राजस्तान का खजुराओ किराडू है कहा पर बाडमेर जिले के अंदर हाडोती का या राजस्तान का मिनी खजुराओ किसको कहते हैं बंडदेवरा बारा जिले में बंडदेवरा उसको कहा जाता है राजस्तान का मिनी खजुराओ या हाडोती का खजुराओ तो तीन क्यों सन, पहला मेवाड का खजुराओ, दूसरा राजस्तान का खजुराओ, तीसरा राजस्तान का मिनी खजुराओ, ये तीनों के तीनों आपको याद होने चाहिए दोस्तु, आगे चलते हैं, नेक्स्ट हमारी लोग देवी आती है मित्रू, वो आती है अर्बूद चिरोई के अंदर इस्तित है उपनाम देखिये देवी का क्या है आदर देवी अरबुदा देवी का मंदिर है जिसका नाम क्या है उपनाम क्या है आदर देवी है मित्रू गुरू सीकर जो सर्वोची सीकर है मित्रू वहां पर इस्तित है यह राजस्तान का सर्वादिक उंचा मंदीर कौन सा है अर्बूदा माता का मंदीर है कहां पर है माउंट अबू में माउंट अबू की सर्वोचे चोटी गुरू सिकर गुरू सिकर पर इस्तित है मित्रू अमित्रू यह उंचाई पर है इस वजे से इस मंदीर को राज यानि इस देवी को अर्बूदा माता को आपके लिए नेक्स्ट देवी की ओर चलते हैं तो आते हैं नक्टी माता नक्टी माता का जो मंदिर है वो कहाँ पर है जे बवानीपुरा जेपुर के अंदर नक्टी माता का मंदिर कहाँ पर है जे बवानीपुरा जेपुर के अंदर है मित्रू ये जो नक्टी माता का मंदि ये मंदिर गुर्जर परतियार काल का है गुर्जर परतियार काल के अंदर बना हुआ मंदिर है मित्रुये इस परतिमा की नाक चोरु ने काट दी इसलिए ये नक्टी माता कहलाई चोरु ने नक्टी माता के अंदर जो नक्टी माता के अंदर जो परतिमा लगी हुई थी तो चोरु ने क्या क्या उनकी ना काट दी, इसी वज़े से इनको नक्टि माता का नाम दिया गया रानी बट्यानी का मुक्य मंदिर कहां पर है जसोल बाडवेर में बादरपद सुकल तरत बादरपद सुकल यानि तहरस को यहां पर क्या लगता है विसाल मेला बरता है क्या कब बरता है बादवे महिने के सुकल पक्सकी तहरवे दिन को यहां पर विसाल मेला है जो बढ़ता है नेक्ष्ट माता में चलते हैं तो आती है हमारी गेवर माता इसके बारे में आपने पढ़ा भी होगा मितरू जब जीलें पढ़ते हैं तो गेवर माता का क्युसन वहां पर important बन जाता है मितरू तो देखे, मुख्य मंदिर का है गेवर माता का, नो चोकी की पाल रासमन जील में, नो चोकी की पाल रासमन जील में गेवर, नो चोकी की पाल रासमन जील है, इसके किनारे पर है मित्रू, वहाँ पर है गेवर माता का मंदिर, रासमन जील की नीव गेवर माता ने रखी थी, ये क्योंसन आ सकता है एक जाम के अंदर? अभी बता रहा हूं, इंपोर्टेंटा आपके लिए ये. सिधा पूछा जा सकता है रासमन जील, जो रासमन जील है, इसकी नीव किसने रखी? गेवर माता ने. ये मूलता है एक सती मंदिर है. गेवर माता का मंदीर है ये कैसा मंदीर है सती मंदीर है दोस्तूं राजस्तान की एक मातर लोग देवी जो बिना पती के अकेली सती हुई थी गेवर माता दोस्तूं एक मातर लोग देवी है ये आगे चलते हैं तो नेक्स्ट हमारी लोग देवी आती है सचाई माता या सचियाई माता दोस्तूं सचियाई माता का जो मुक्चे मंदिर है वो कहां पर है ओसियां के अंदर ओसियां कहां पर है जोधपूर के अंदर तो सचियाई माता का मुक्चे मंदर ओसियां जोधपूर के अंदर है दोस्तूं ओसियां का प्राची नाम उपकेस पटन ओसियां जो है सहर है इसका पुराना नाम क्या था उपकेस पटन यहाँ पर किसका मंदिर है सचियाय माता का मंदिर है जो सचियाय माता है मित्रु यह ओस्वाल जाती की क्या है कुल देवी है इस मंदिर में माता की मूरती महिसंसूर मर्दनी के रूप में यह क्यूसन आपके एकजाम में बन सकता है मित्रु जो ओसियां के अंदर सचियाए माता का मंदिर है वहाँ पर जो माता सचियाए माता की मूर्थी है वो किस रूप में हैं? किस रूप में हैं? महिसा सूर मर्दिनी के रूप में इस्तित है दोस्तूं ये मंदिर महामारू सेली या गुर्जर परतियार सेली में बनावा है जो सचियाय माता का मंदिर है ना ये महामारू सेली बोलो या गुर्जर परतियार सेली बोलो उसके अंदर बनावा है मंदिर का जो निर्मान है वो परमार सासक उपल देव ने करवाया था इस मंदिर का निर्मान किसने करवाया था परमार सासक्त उपलदेव। उन्होंने इस मंदिर का निर्मान करवाया था। साविव स्थ्भाव کی लोग डेवी भी कहा जाता है तो यह क्यों सकता है स्थाएं माताfeld कि Ark अगर developmentंड के इंदर आप के लिए ये बन सकता है आगे चलिए मीत्रू नेक्ष्ट माता में चलते हैं तो नेक श्ज्ट माथा आती है हमारे लटियाल माता बात करें लटियाल माता के मुख्य मंदिर की तो मुख्य मंदिर है फलोधी जोधपूर के अंदर लटियाल माता का मुख्य मंदिर कहां पर है फलोधी जोधपूर के अंदर दोस्तों कल्ला वे पुसकरना ब्रामनों की कुल देवी है लटियाल मात important चीज ये इस माता के रूप में खेजड़ी वरक्स की पूजा की जाती है इसलिए इसे खेजड़ बेरी राय भुवानी भी कहते है ये बहुत important question बन सकता आपके लिए खेजड़ बेरी राय भुवानी के रूप में किस माता को पूजा जाता है लटियाल माता को पूजा जाता है क्यों कि इस माता के रूप में हम खेजड़ी वरक्स है उसको पूजते हैं इसी वज़े से इसको कहा जाता है लटियाल माता को खेजड़ बेरी राय भुवानी important question यहां से यह बन कर आ सकता है next नेक्ष्ट हमारी देवी आती है चोत माता चोत माता का जो मुक्य मंदीर है वो है चोत का बरुवाड़ा में और इस बार चोत का बरुवाड़ा राय सुर्क्यों में तो क्यों सन यहां से बन सकता है कि चोत का बरवड़ा में कौन सी माता का मंदीर इस्तित है चोत माता का चोत का बरवड़ा है ये कौन से जिले में है सवाई मादोपूर के अंदर चोत माता कंजर जाती की क्या है आरादे देवी चोट माता किसकी है आरादे देवी कंजर जाती की आरादे देवी है दोस्तु नेक्स्ट माता की ओर चलते है नेक्स्ट हमारी लोग देवी आती है जमवाई माता कौन सी माता है जमवाई माता जमवाई माता का जो मुक्य मंदिर है वो है जमवा रामगड के अंदर जमुआय माता का मुक्य मंदिर कहां पर है जमुआ रामगड के अंदर इस्तित है अमित्रु जो जमुआ रामगड के अंदर जमुआय माता का मंदिर है इसका निर्मान कराया था दूले राई ने किसने करवाया था दूले राई ने इसका निर्मान करवाया था जमुआई माता का अन्य नाम है अनपूर्णा देवी आपको कहें पर अनपूर्णा देवी लिखावा मिले तो मान लेना कौन सी माता है जमुआई माता ही है दोस्तूं आमेर का जो कच्छावा राजवन्स है उनकी क्या है ये कुल देवी है आमेर के कच्छावा राजवन्स की कुल देवी जमवाई माता है दोस्तु अमित्रो जमवाई माता के बारे में कहा जाता है क्या कहा जाता है सत्यूग में मंगलाए त्रेता यूग में हडवाए द्वार यूग में बुढवाए और कली यूग में जमवाए अब यहां से ये चारू के चारू आपको नाम याद रखने सती यूग, त्रेता यूग, दुवार पर यूग और कल यूग ये चार यूग है तो इनके अंदर जमवाई माता के अलग अलग नाम है तो सती यूग में हैं मंगलाई, त्रेता यूग में हडवाई, दुवार पर यूग है उसमें हैं बुडवाई और कल्यूग में हैं जमुआए तो सीधा क्यूसन कैसे बनेगा जमुआई माता को त्रेता यूग में किस नाम से जाना जाता है तो important क्यूसन बन सकता है किस नाम से जाना जाता है हडवाई के नाम से जाना जाता है मित्रू आगे चलते हैं next हमारी काली का माता का मुक्य मंदिर कहां पर है चितोडगड दुरक के अंदर यह मूलते एक सूरिय मंदिर था यानि कि जब यह मंदिर मना था उसमें क्या था सूरिय मंदिर दोस्तों मेवाड के मारणा सजन सेंग ने इसका क्या करवाया था पूनर निर्मान इस मंदिर का है किसने क पुरुक के अंदर मूलते जो कालिका माता का मंदिर है वो एक सूरिय मंदिर था इस मंदिर का पुनर निर्मान किसने करवाया है महाराना सजन सिंग ने इसका पुनर निर्मान करवाया है नेक्स्ट की ओर चलते हैं तो नेक्स्ट आती है सुगाली माता जिसके बारे में हमने जो चमपावत है उनकी कुल देवी हैं इसे 1877 की करांती की देवी भी कहा जाता किसको सुगाली माता को दोस्तुं सुगाली माता की जो मूर्ति है वो वर्तमान के अंदर पाली के बंगड संग्राले में इस्तिता है सुगाली माता के मूर्थी कहां पर अभी पाली के अंदर जो बंगड संग्राले है वहां पर दोस्तूं सुगाली माता के इस देवी के दस तो सीर और चोपन आता है यह क्यों सन आया था दस सीर और चोपन और हात वाली देवी कौन सी है सुगाली माता है तो प मूर्ति वर्तमान में कहां पर है पाली के बंगड संगलाले में सुगाली माता कि कितने सिर्व कितने आता है दस सिर्व है चोपन हा दोस्तूं नेक्स्ट हम लोग देवी की ओर चलते हैं तो आती है आमजा माता कौन सी माता आमजा माता का जो मुख्य मंदिर वो कहां पर है केलवाडा केलवाडा किस जिले में पढ़ता है मित्रू ये ये पढ़ता है उदेपूर में तो केलवाडा उदेपूर में आमजा माता का मुख्य मंदिर इस्तित है ये बिलू की कुल देवी है आमजा माता बिलू की कुल देवी कौन आमजा माता है दोस्तूं इस मंदिर की पूजा पदती स्रीनाजी के मंदिर नादवारा जैसी है जिस परकार स्रीनाजी का मंदिर नादवारा में वहाँ पर जिस परकार पूजा की जाती ह उसी परकार से आमजा माता के मंदिर में पूजा आमजा माता की की जाती है माता के मंदिर में एक पुजारी बील बोपा होता है और दूसरा क्यों होता है बिरामन होता है क्योंकि बीलू की क्या है कुल देवी तो एक जो पुजारी होता है वो तो बील बोपा होगा, दूसरा होगा ब्रामन, तो ये भी क्योंसन बन सकता आपके एक्जाम के अंदर आम जामाता का मुक्यमंदीर है केलवाडा में किन की कुल देवी है बीलू की पूजा पधती किसके समान है? सिरिनाज जी के मंदिर के समान आदुआरा वाले और दो यहाँ पर पुजारे रहेते एक तो पुजारी होता है बील बोपा और दूसरा होता है बिरामन दोस्तूं नेक्ष्ट माता की ओर चलते हैं तो next माता आती है हमारे तुलजा भवानी मित्रू तुलजा भवानी माता मुक्य मंदिर कहां पर है चितोडगड दुरग के अंदर ये चत्रपती सिवाजी की क्या है आरादे देवी है मित्रू तुलजा भवानी माता है चत्रपती सिवाजी की आरादे देवी बन सकता है एक् के मंदिर है चितोडगड दुरग में इससे पहले किन काया था काली का माता का काली का माती का मंदिर कहां पर था चितोडगड दुरग के अंदर नेक्स्ट हमारी देवी आती है बान माता बान माता का जो मुख्य मंदिर है ये कहां पर है चितोडगड दुरग के अंदर तो ती केलवाडा वे नागदा उदेपूर जिले के अंदर केलवाडा वे नागदा में बान माता के मंदिर है ये मेवाड के गुईल वंस की कुल देवी है तो मेवाड का जो गुईल वंस है उनकी कुल देवी कोन है बान माता है दोस्तुं नेक्ष्ट देवी की ओर चलते हैं तो ने के मंदिर बदाना माता का कहां पर है कोटा के अंदर है यहां पर मूट पिडित वेक्तिव का क्या होता है इलाज होता है और कोटा राजवन्स की कुल देवी है बदाना माता कोटा जो राजवन्स है उनकी कुल देवी कोन सी माता है बदाना माता है इंपोर्डेंट क्यों सन ब किंसरिया ग्राम परबसर तेसिल नागोर के अंदर ये क्यों से नाया हुआ है पेले केवाई माता का मुक्य मंदिर वहाँ पर उप्षन मिला था किंसरिया परबसर परबसर तेसिल का गाम है किंसरिया वहाँ पर इस्तित है केवाई माता दोस्तूं दहिया जो राजवन्स है उनकी कुलदेवी है केवाई माता है दोस्तूं मंदिर का जो निर्मान है चुवान सासक दुरलब राज के सामन चच ने करवाया था केवाई माता का जो मंदिर है उसका निर्मान करवाया था दुरलब राज उनके सामन थे चच चच ने इस मंदिर के वाई माता के मंदिर का निर्मान करवाया था आगे चलते हैं नेक्स्ट लोग देवी की ओर नेक्स्ट लोग देवी है कुसाल माता कुसाल माता नहीं कुसाल माता है उनसी है कुसाल माता मुख्य मंदिर कहाँ पर है कुसाल माता का बदनोर बीलवाडा में कुसाल माता का मुख्य मंदिर है बदनोर बीलवाडा में मंदिर का निर्माण महारणा कुमबा ने बदनोर विजे के उपरांत किया तो कुसाल माता के मंदिर का निर्माण करवाया था महारणा कुमबा ने जब बदनोर को क्या कर लिया था विजे जी चलते नेक्ष्ट माता आती है सक्राइ माता का जो मुख्य मदिर है वो है उधेपुर वाटी जुन-जुनू में धोस्तों कंडेल वालू क्या है ये खंडेल वालू की क्या है इस देवी को परत니 पर इंटरनेट पर कीया गे जारी किया गया दो sunt 1718 के अंदर इस देवी सिकराय माता को क्या किया गया था उसाल माता की बात करें तो बधनौर भीलवाडा में मंदीर और मंदीर का निर्मान करवाया था माहराणक कूंबा ने सकराय माता का मंदिर है उदेपुर वाटी जुन-जुनु में खंडेल वालू की एक कुल देवी और 2017 में इस देवी को इंटरनेट पर जारी किया गया था आगे चलते हैं तो नेक्स्ट हमारे देवी आती है साखंबरी माता मंदिर का निर्माण किसने करवाया है मित्रू वासुदेव चुहान ने साखंबरी माता का मंदिर सांबर में जिसका निर्माण कराया है वासुदेव चुहान ने ये राजे की सबसे प्राचिन लोग देवी है और ब्रतपूर के जाट राजवन्स की यह क्या है कुल देवी माता का मुक्क्य मंदिर कहां पर है ब्रतपूर में और बरतपूर में सासन किसका था जाट राजवन्स का तो जाट राजवन्स की कुल्देवी राजेस्वरी माता है दोस्तूं ये थी हमारी मुखे देविया अब एक बार जो सेस बची हुई देविया है उनके मंदिर काहँ पर है उनके बारें में विशेस क्या है उसके बारे में देखते हैं तो चलिए मित्रू आगे देखते हैं इंपोर्टेंट चीज है जो क्यूसन बन सकता है किसी भी परकार से हैं वो आपके सामने रहेगा लोग देवी का नाम इस्तान यानि मंदिर कहां पर है और कुछ विसेश उनके बारे में हो तो वो दोस्तों बवाल माता बवाल माता का जो मंदिर या इस्तान है वो है बवाल मेड़ता नागूर में नागूर जिले के मेड़ता में बवाल गाउँ है वहाँ पर बवाल माता का मंदिर है देवी को आज भी सराब चड़ती है देवी को आज भी क्या है सराब चड़ाई जाती है मित्रू नेक्स्ट है मर्खंडी माता, मर्खंडी माता का जो इस्तान है वो है निमाज पाली पाली के अंदर निमाज, मर्खंडी माता का इस्तान निमाज पाली दनोप माता का मंदिर है दनोप गाउं सहापुरा बीलुवाडा में बीलुवाडा के अंदर सहापुरा के अंदर है गाउं दनोप और दनोप में है दनोप माता का मंदिर दोस्तुँ आगे चलिए नेक्स्ट हमारी लोग देवी है विरात्रा माता विरात्रा माता का मंदिर है चोठन बाडमेर बाडमेर के चोठन में है विरात्रा माता का मंदिर अमित्रू विरात्रा माता को अन्य नाम उसे भी जाना जाता है देखे अन्य नाम वाकल माता और बोपू की है ये कुल देवी तो क्यों सन बन सकते हैं विरात्रा माता का मंदिर चोटन में अन्य नाम वाकल माता बोपू की कुल देवी विरात्रा माता है आगे देखे चीच माता यह चीच माता है दोस्तूं चीच माता नीची देखे चीच माता है यह तलवाड़ा बास्माड़ा के अंदर इनका मंदिर और जो चीच माता है इनका मंदिर कहां पर है जैपूर पबात करते हैं जिल्लाणी माता का मंदिर है बहरोड अलवर में राटासन देवी का मंदिर है केलासपुरी उदेपूर के अंदर आगे चलिए, आगे हैं कोडिया देवी, कोडिया देवी का मंदिर है बारा के अंदर और कोडिया देवी सहरिया जंजाती है उसकी क्या है कुल देवी, कोडिया देवी किनकी सहरिया जंजाती की कुल देवी है दोस्तों सांबरा माता, सांबर के अंदर, सांबर के अंदर किनका मंदिर था साकंबरी माता का था लेकिन ये सांबरा माता है सांबरा माता का मंदिर है पच्पद्रा बाडमेर के अंदर और लवनता की देवी किसको का जाता है सांबरा माता को कहा जाता है फजबदरा जीले वहाँ प्रिष्टिते सामरा माता अगमंदिर इसी वज़े से इनको लवनता की देवी कहा जाता है खल काणी माता इनका जो मंदिर है वो लूनियावास जेपूर के अंदर है लूनियावास क्यों परसिद है कमेंट करके बताएए मित्रू किनका मेला लगता है लूनियावास के अंदर नेक्स्ट माता है कंठेस्री माता उदेपूर में इनका मंदिर है और आदिवास्यू की है ये कुल देवी कंठेस्री माता का मंदिर उदेपूर में आदिवास्यू की कुल देवी सेरिया जनजाती की कुल देवी है कोडिया देवी जिनका मंदिर है बारा में सामरा माता का मंदिर है पंचबद्रा में जिनको लवनता की देवी कहा जाता है खलकानी माता लूनी आवास में इनका मंदिर है कंटेसरी माता उदेपुर में मंदिर है और आदिवासियों की क्या है ये कूल देवी है बात करें इड़हना माता उदेपुर में इनका मंदिर है और आग से सनान करने वाली देवी क्यों सना सकता है आग से सनान करने वाली देवी इढ़ाना माता है कौन सी है इढ़ाना माता दोस्तु आगे देखे आगे है बरमर माता का मंदिर कहाँ पर है परताब गड के अंदर इसती थैं दोस्तु आगे चलिए नेक्स्ट है हमारे सर्षवती माता सर्षवती माता का जो मंदीर है वो है पिलानी जुन जुनु के अंदर जोगणिया माता का मंदीर है बेंगु चितोड वे बीलवाडा बेंगु चितोड के अंदर और बीलवाडा में दोनु जग मंदीर है जोगणिया माता का खेमल खेमल या शेमकरी माता ये इंपोर्टेंट चीज है मितरू खेमल खेमल या शेमकरी अलग लग नामों से इनको जाना जाता है तो खेमल भी कहते हैं खेमल भी कहते हैं शेमकरी भी इनको कहते हैं इनका जो मंदिर है वो है बसंत गड़ दुरग सिरोई के अंदर कहां पर है बीनमाल जालोर के अंदर मनसा माता मनसा माता का मंदिर है उदेपूर वाटी के अंदर मनसा माता का मंदिर कहां पर है उदेपूर वाटी में सर्शवती माता का पिलानी जुन जुनु में जोगणिया माता का बेंगू चितोडगड और भीलवाडा में केमल खिमल या सेमकरी माता का बसंत गड़ दुरक सिरोई में सुंदा माता का मंदिर बीनमाल जालोर में मनसा माता का मंदिर उदेपूर वाटी में आगे चलिए मित्रूं आगे हैं मारे हिचकी माता हिचकी आते ना हिचकी माता इनका मंदिर है सनवाड उदेपूर के अंदर सनवाड उदेपूर मे इनका मंदिर है सवांगिया माता मंदिर कहां पर है जेसल मेर के अंदर जेसल मेर मेर में किनका सासन बाटी राजबंस का तो जेसल मेर के बाटी राजबंस की क्या है ये कुल देवी है और सवांगिया माता को ही किस रूप में सुगन चिडी के उतार के रूप में पूजा जात और आगे देखे नारायणी माता का जो मंदिर वो है राजगण अलुवर के अंदर और नाही जाती की क्या है ये कुलदेवी है। बद्रकाली माता का मंदिर है हनुमानगड के अंदर तो एक बार फिर देख ले इनको हिचकी माता का मंदिर सनवाड उदेपूर सुआंकिया माता का जैसलमेर जैसलमेर का जो पाटी राजवंस है उनकी एक कुलदेवी अन्य रूप के अंदर आवड माता या सुगंचडी ना जाती कि ना आपके नराहायणी माता कुल देवी और बदरकाली माता का मंदिर है वो है हनुमाँगड के अंदर दोस्तुुुु तो दो कलासो केंदर हमने संपून राजस्तान की लोगदेवियूं के बारे में यहां पर हस्त लिकिट नोट सुके दुआरा देखा दोस्तूं बाकी की जो भी क्लासे हैं मितनु वो आपको पलेलिस्ट के अंदर मिल जाएगी जिस परकार जीके पेपर है फेस्ट पेपर है उसके हर एक विसे की क्लासे हैं बगब कंपलीट हो चुकिए सिक्स्यामनोविग्यान की क्लासें चल रही है और क्लासें सकर्ती की ही क्लासें चल रही है बाकी सबी क्लासें हो चुकिए तो उनकी पलेलिस्ट बनी हुए है वहाँ पर जाकर आप क्लासे टेंड कर सकते हैं और जिन भी सातियों को ये नोट्स चाहिए वो कुछामन ओनलाइन क्लासेज डाउनलोड करें और एप के अंदर इस्टोर में जाएए वहाँ पर आपको पीडिये पे मिल जाएगी दोस्तु तो आज की क्लास कैसी लगी कमेंट करके बताएं अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक सेर और जो भी नहीं सातिये चैनल को जरूर सबस्क्राइब करें आप सभी को बहुत बहुत दन्यवाद जे हिंद जे भारत